हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का science. लेसन वन हम लोग पढ़ रहे थे। इस लेसन का हमने पेज नंबर सेवन तक पढ़ लिया था। आज के वीडियो में हम आगे पढ़ेंगे एंड इसमें दिए गए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ से पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक क्वेश्चन है, टॉपिक है, क्या कभी आपने सोचा है कि आग गर्म क्यों होती है? तो इसका आंसर भी इसी में दिया गया है। जब किसी ईंधन को जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प बनता है। किसी भी चीज़ को जब हम जलाते हैं तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प बनता है। यह एक रासायनिक प्रक्रिया है। किसी भी चीज़ का जलना क्या है? एक रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। किसी चीज़ को जब हम जलाते हैं तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प बनता है और किसी भी चीज़ का जलना एक रासायनिक प्रक्रिया है और पदार्थ के जलने से, किसी भी चीज़ के जलने से एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। यह नया पदार्थ काफ़ी अस्थायी होता है, जिस प्रक्रिया में काफ़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है, जिसका ऊष्मीय मान बहुत ज़्यादा होता है, अतः आग गर्म होती है। ठीक है, तो यही कारण है आग के गर्म होने का। किसी भी चीज़ के जलने से जो नया पदार्थ बनता है वो अस्थायी होता है और उसमें काफ़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है, जिसका ऊष्मीय मान यानी कि जिसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आग गर्म होती है। नेक्स्ट है यहाँ पे आग पर नियंत्रण कैसे करें? क्या आपके निकटस्थ शहर या नगर में फायर ब्रिगेड स्टेशन है? क्या कभी आपने आग बुझाते हुए देखा है? साधारणतया वह आग पर जल डालती है। जल ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा करता है। ऐसा करने से आग का फैलाव बंद हो जाता है। इस प्रक्रिया में जो जल वाष्प बनती है वह बाहरी वायु की आपूर्ति बंद कर देती है और आग बुझ जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जल आग को कैसे बुझाती है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है जल ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा करता है, मतलब जो पदार्थ जल रहा होता है उसको पानी ठंडा कर देता है। और पानी डालने से क्या होता है, बाहरी वायु यानी कि ऑक्सीजन की आपूर्ति बंद हो जाती है, ऑक्सीजन वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है, इसलिए आग बुझ जाती है। आग के फैलाव को रोकने के लिए इन तीन में से किसी एक काम को करना पड़ेगा। अगर आग बुझाना है तो इन तीनों में से किसी एक काम को आप करेंगे तो आग जलना बंद हो जाएगा। जैसे कि दाह्य पदार्थ को हटा देना, जो पदार्थ जल रहा है उसको अगर आप हटा देंगे तो आग जलना बंद हो जाएगा। या फिर ऑक्सीजन की आपूर्ति बंद कर देना, या फिर आप किसी भी तरीके से अगर वहाँ तक हवा नहीं पहुँचने देंगे तो आग नहीं जलेगी।
तीसरा है उसके ज्वलन ताप को बढ़ा देना। ज्वलन ताप को कैसे बढ़ा सकते हैं? जैसे मान लीजिए किसी भी चीज़ पर आग लगी है, उस पर आप पानी डाल देंगे तो उसका ज्वलन ताप अधिक हो जाएगा, क्योंकि पानी जो है वो अदाह्य पदार्थ है। तो किसी भी चीज़ पे जो कि दाह्य पदार्थ है उस पर अगर आप पानी डालेंगे तो उस पदार्थ का ज्वलन ताप ज़्यादा हो जाएगा, जिससे आग बुझ जाएगी या फिर वो पदार्थ जल्दी जल नहीं पाएगा। तो आग के फैलाव को रोकने के लिए इन तीनों में से किसी एक काम को करना पड़ेगा, तभी आग बुझ जाएगी। नेक्स्ट है हमारा अग्निशामक यंत्र। ये वाला अग्निशामक यंत्र है, इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अब आग बुझाने वाले संयंत्र जिसे अग्निशामक कहा जाता है के बारे में जानें। ये दो तरह के होते हैं। एक जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस उच्च दाब पर भरा होता है। पहला होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस जिसमें उच्च दाब पर भरा होता है। दूसरा जिसमें कांच की एक शीशी में अम्ल और जिस पात्र में कांच का बोतल रखा होता है उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट का विलयन रखा होता है। आग बुझाने की प्रक्रिया में जब कांच की बोतल का मुंह तोड़ा जाता है तो यह अम्ल सोडियम बाइकार्बोनेट से प्रतिक्रिया कर कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, जो आग का हवा से संपर्क तोड़ देती है, जिससे आग बुझ जाती है। अब सरकारी आदेश के अनुसार कार्यालय, संस्थान या मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में इन्हें रखना अति आवश्यक है। आग बुझाने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? अग्निशामक यंत्र। और ये दो तरह का होता है। पहला होता है जिसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस बहुत ज़्यादा मात्रा में उच्च दाब पर भरा हुआ होता है, और दूसरा होता है यहाँ पे लिखा हुआ है जिसमें कि एक शीशी में अम्ल, अम्ल किसको कहते हैं? एसिड को, और जिस पात्र में कांच का बोतल रखा होता है उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट का विलयन रखा होता है। आग बुझाने की प्रक्रिया में जब कांच की बोतल का मुंह तोड़ा जाता है तो यह अम्ल सोडियम बाइकार्बोनेट से प्रतिक्रिया कर कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, जो कि आग का हवा से संपर्क तोड़ देता है, जिससे आग बुझ जाती है। ठीक है, और इसको कहाँ रखा जाता है? सरकारी कार्यालय, संस्थान या मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में इसे रखा जाता है। तो यहाँ पे हमने देखा वैसे पदार्थों के बारे में हमने जाना जिसे हम आग लगने पर उस पर पानी देकर बुझा सकते हैं, लेकिन हम सभी तरह के आग को पानी देकर नहीं बुझा सकते। जैसे कि अगर बिजली से आग लगी हो तो उसको हम पानी से नहीं बुझा सकते। बिजली से आग लगने पर अगर उस पर हम पानी डालेंगे तो उससे और करंट बढ़ेगा, तो इसलिए बिजली से लगे आग को हम पानी से नहीं बुझा सकते। यहाँ पर है कुछ सावधानियाँ पर ध्यान देना आवश्यक है। जहाँ बिजली से आग लगी हो वहाँ पानी का उपयोग नहीं किया जाए। जहाँ तेल में आग लगा हो तो पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि पानी तेल से भारी होने के चलते नीचे हो जाएगा और आग बुझ नहीं पाएगी। तेल क्या होता है? पानी से हल्का होता है।
तो अगर आग तेल में लगी हो तो उस पर पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि पानी डालने पर तेल में लगा आग नहीं बुझता है। पानी तेल के अंदर चला जाता है और तेल ऊपर ही रह जाता है, जिससे आग नहीं बुझ पाती है। अब यहाँ पे है, आप पेट्रोल पंप के नज़दीक बाल्टी में बालू रखा देखते होंगे, ज़रा सोचिए ऐसा क्यों है? पेट्रोल पंप के नज़दीक बाल्टी में बालू रखा रहता है, क्यों? क्योंकि पेट्रोल में अगर आग लग जाती है तो उसको हम पानी से नहीं बुझा सकते। मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया, तेल पानी से हल्का होता है, इसीलिए तेल पानी के ऊपर आ जाता है, जिससे कि आग नहीं बुझ पाती है। पेट्रोल भी पानी से हल्का होता है और इसका ज्वलन ताप बहुत ज़्यादा कम होता है, जिससे इसमें आग बहुत जल्दी पकड़ लेता है। तो इसीलिए पेट्रोल से लगे आग को पानी से नहीं बुझाया जाता है, इसे बालू से बुझाया जाता है। बालू डालकर पेट्रोल से लगे आग को बुझाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर है अग्निकांड क्यों? आपने सुना होगा टीवी में बहुत बार न्यूज आता है, कहीं पे आग लग जाती है तो इसको हम क्या कहते हैं? अग्निकांड। कोयले की खानों में कोयले के स्वतः दहन, स्वतः दहन का मतलब हो गया कि अपने आप जलना। कोयले के खान में कभी-कभी अपने आप आग लग जाती है। स्वतः दहन के कई खतरनाक अग्निकांड के बारे में आपने सुना होगा, जिससे हर एक वर्ष बहुत जान माल की क्षति होती है। जंगल में स्वतः अग्निकांड या तो अधिक गर्मी से हो सकते हैं, या कभी आकाश या बिजली के गिरने से, या कभी-कभी पौधों के आपसी रगड़ से। जंगल में आग लगने के तीन कारण हो सकते हैं। आपने सुना होगा कि कभी-कभी जंगल में अपने आप आग लग जाता है, तो इसके तीन कारण होते हैं। या तो बहुत अधिक गर्मी के वजह से आग लग जाता है, या कभी आकाश से जो बिजली गिरता है उसके वजह से आग लग जाता है, या कभी-कभी पौधों की आपसी रगड़, मतलब पेड़ पौधे जब एक दूसरे से टकराते हैं तो पेड़ों के रगड़ने से भी आग पकड़ लेता है। हम त्योहारों पर जो पटाखे जलाते हैं यह भी अग्निकांड का प्रमुख कारण हो सकता है। विस्फोट एक तरह की तीव्र दहन का ही उदाहरण है। अब यहाँ पर हम लोग मोमबत्ती के बारे में पढ़ेंगे। आप मोमबत्ती की ज्वाला और रसोई गैस के स्टोव की ज्वाला के रंग को ध्यानपूर्वक देखिए। मोमबत्ती की ज्वाला के तीन क्षेत्र होते हैं, बाहरी भाग, मध्य भाग और आंतरिक भाग। जब आप जलती हुई मोमबत्ती को ध्यान से देखेंगे तो आपको तीनों क्षेत्र दिख जाएगा। चलिए इन तीनों क्षेत्र के बारे में हम यहाँ पर डिटेल में पढ़ते हैं। पहला है बाहरी भाग नीला और अदीप्त होता है। यहाँ पूर्ण दहन होता है क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन ज़्यादा उपलब्ध है, यह सबसे गर्म होता है। मध्य भाग पीला, चमकीला और दीप्त क्षेत्र है। यहाँ कुछ कार्बन के कण भी होते हैं। ये गर्म होकर वाष्पित हो जाते हैं और चमकने लगते हैं। यहाँ पर भी पूर्ण दहन नहीं होता है क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ भी कम मिल पाता है। तीसरा क्षेत्र है आंतरिक क्षेत्र, बत्ती के एकदम नज़दीक होता है। यह काला रंग का होता है क्योंकि कार्बन के कुछ कण बच जाते हैं। यह सबसे कम गर्म क्षेत्र है।
तो सबसे गर्म क्षेत्र कौन सा होता है? बाहरी वाला भाग। और सबसे कम गर्म क्षेत्र कौन सा है? आंतरिक क्षेत्र, यानी कि आंतरिक भाग। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे कुछ शब्द भी दिए गए हैं, ठीक है, कुछ शब्द यहाँ पे दिए गए हैं, ये आपको आगे भी काम आने वाला है, तो इसको आप लोग याद जरूर कर लीजिएगा। उसके आगे है यहाँ पे कि हमने इस चैप्टर से क्या-क्या सीखा है। जैसे कि पहला हमारा दहन एक रासायनिक अभिक्रिया है, यानी ज्वलनशील पदार्थ और ऑक्सीजन के बीच की अभिक्रिया। दूसरा है खाना बनाने से लेकर ट्रांसपोर्ट तक हमें ईंधन की आवश्यकता होती है। दहन के लिए दाह्य पदार्थ, ऑक्सीजन की उपलब्धता और उसके ज्वलन ताप तक पहुंचने की आवश्यकता। दहन के लिए तीन चीज़ जरूरी होता है। पहला तो दाह्य पदार्थ हो गया, दूसरा ऑक्सीजन की उपलब्धता, जहाँ पर ऑक्सीजन नहीं होगा वहाँ पे हम किसी भी पदार्थ को जला नहीं पाएंगे, और तीसरी चीज़ है ज्वलन ताप तक पहुँचने की आवश्यकता। फिर आगे है वह क्षेत्र जहाँ पदार्थ का पूर्ण दहन होता है, ज्वाला का बाहरी क्षेत्र है। अभी अभी हमने पढ़ा। ऐसे पदार्थ जो लौ पर गर्म करने पर जल जाते हैं ज्वलनशील पदार्थ कहलाते हैं। जो पदार्थ लौ पर गर्म करने पर नहीं जलते अज्वलनशील पदार्थ कहलाते हैं। वह तापमान जिस पर पहुंचने के बाद कोई पदार्थ जलना शुरू होता है उस पदार्थ का ज्वलन ताप कहलाता है। फिर लास्ट में यहाँ पे ऑक्सीजन की उपस्थिति में ज्वलनशील पदार्थों के जलने पर ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होने की प्रक्रिया को दहन कहते हैं। अब हम लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो इसमें टोटल एट सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, उसके आगे यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है और फिर ट्रू और फॉल्स है। तो पहले हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं, आठों क्वेश्चन को पहले हम लोग देख लेते हैं, देन हम आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, आग लगने पर उसे कई बार पानी डालने से बुझाते हैं, पानी डालने से आग कैसे बुझ जाती है? मतलब क्या कारण है कि पानी डालने से आग बुझ जाती है? तो इसके निम्न दो कारण हैं। पहला है पानी ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा कर देता है जिससे आग का फैलाव बंद हो जाता है। दूसरा कारण है पानी डालने पर जो जल वाष्प बनता है वह बाहर से वायु को प्रवेश नहीं करने देता, जिससे आग बुझ जाती है। अब दूसरा क्वेश्चन है, मोमबत्ती की ज्वाला जब स्थिर हो तो कांच के प्लेट ले जाने पर काला वलय क्यों बनता है? क्योंकि मोमबत्ती की ज्वाला के आंतरिक क्षेत्र में कार्बन के कुछ कण जलने से बच जाते हैं, जिससे कांच के प्लेट ज्वाला के ऊपर ले जाने पर काला वलय बनता है। आपने देखा होगा कि आप जब मोमबत्ती को बुझाते हैं तो उसका जो बत्ती होता है वो काला हो जाता है, तो वो काला कार्बन डाइऑक्साइड के वजह से ही होता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड के कुछ कण वहाँ पे बच जाते हैं, इसलिए उसका बत्ती काला हो जाता है। आप दीपक भी जलाते हैं तो उसमें भी आप वही देखेंगे कि आग बुझने पर बत्ती काला हो जाता है। तो ये होता है कार्बन डाइऑक्साइड के वजह से। और जब हम मोमबत्ती के ऊपर किसी प्लेट या किसी भी चीज़ को ले जाएंगे तो वो काला हो जाएगा, तो ये भी कार्बन के वजह से ही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, अगर किसी दुर्घटना में कोई व्यक्ति आग की चपेट में आ जाए तो उसे बचाने के लिए कंबल में लपेट दिया जाता है, ऐसा क्यों? तो इसका आंसर है क्योंकि आग लगे हुए व्यक्ति को कंबल में लपेट देने से उसके अंदर वायु का प्रवेश रुक जाता है, जिससे आग बुझ जाती है। किसी व्यक्ति के शरीर में अगर आग लग जाती है तो कभी भी उस पर पानी नहीं डालना चाहिए। आग लगे व्यक्ति को हमेशा कंबल में लपेट देना चाहिए, क्योंकि कंबल में लपेटने से क्या होता है, बाहर की वायु यानी ऑक्सीजन जो है वो प्रवेश नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से आग बुझ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कभी-कभी जंगलों में अपने आप आग लग जाती है, ऐसा कैसे होता होगा? इसका आंसर है, कभी-कभी गर्मियों के मौसम में गर्मी बहुत अधिक होती है, जिससे सूखी घास में आसानी से आग पकड़ लेता है। यही आग पूरे जंगल में फैल जाता है। तो यहाँ पे हमने एक कारण लिखा है, तो हमने बुक में इसके तीन कारण पढ़े हैं, ठीक है। कभी-कभी जंगलों में आग, अ, बिजली की वजह से भी लगता है, आकाश से जो बिजली गिरता है उसके वजह से भी आग लग जाता है, और बहुत अधिक गर्मी के वजह से भी आग लगता है, या फिर पेड़ों के आपसी रगड़ से भी जंगल में आग लग जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फाइव नंबर का क्वेश्चन है, गोलू ने आधा पेट्रोल और आधा पानी लेकर एक मिश्रण बनाया। उसने एक कपड़े को इस मिश्रण में भिगो दिया, ठीक है। फिर से इसको पढ़िए, आधा पेट्रोल और आधा पानी लेकर एक मिश्रण बनाया, आधा पेट्रोल और आधा पानी। उसने एक कपड़े को इस मिश्रण में भिगो दिया। इसके बाद एक माचिस की तीली से इसे जलाया। आग लगी पर कपड़ा नहीं जला, ऐसा कैसे हुआ होगा? इसका आंसर देखिए, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पानी पेट्रोल से भारी होने के कारण कपड़ा में मिल गया और पेट्रोल हल्का होने के कारण ऊपर रह गया और आग लगने पर पेट्रोल जल गया और कपड़ा बच गया। कपड़े ने पानी को अपने अंदर सोख लिया क्योंकि पानी पेट्रोल से भारी होता है, ठीक है, और पेट्रोल ऊपर ही रह गया, पेट्रोल को कपड़ा सोख नहीं पाया, पेट्रोल ऊपर ही रह गया। इसीलिए जब पेट्रोल पे आग लगाया गया तो उस पे आग लग गया, लेकिन जो कपड़ा था वो पानी से भीगा हुआ था, इसीलिए कपड़ा जलने से बच गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माचिस को जलाने के लिए उसे माचिस की डिब्बी से रगड़ा जाता है, ऐसा क्यों? इसका आंसर होगा ज्वलन ताप पाने के लिए। ज्वलन ताप पाने के लिए माचिस की तीली को डिब्बी से रगड़ा जाता है।
हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ज्वाला के तीनों क्षेत्र दिखाइए। तो ये एक मोमबत्ती है। मोमबत्ती के बारे में हमने पढ़ा था कि ज्वाला के तीन क्षेत्र होते हैं, ठीक है। पहला होता है बाहरी भाग, दूसरा मध्य भाग और तीसरा आंतरिक भाग। तो ये जो बाहरी भाग होता है ये नीला कलर का होता है, ठीक है। यहाँ पे आप इसमें कलर भी कर सकते हैं। ये जो बाहरी भाग होता है ये नीला होता है, बीच वाला मध्य भाग जो होता है ये पीला होता है और ये आंतरिक भाग जो होता है ये काला होता है, क्योंकि कार्बन के कुछ कण यहाँ पर बच जाते हैं इसलिए ये वाला भाग काला होता है और ये मध्य भाग पीला होता है और ये वाला भाग नीला कलर का होता है। आप जब गैस स्टोव, गैस को या फिर मोमबत्ती को ध्यान से देखेंगे तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा। चलिए आठ नंबर का देखते हैं क्वेश्चन। घर में आग से होने वाली असावधानियों से बचने के लिए आप क्या-क्या करते हैं, इसकी चर्चा आप अपने दोस्तों से कीजिए। इसका आंसर हमने लिखा है, घर में आग से होने वाली असावधानियों से निम्न उपाय करना चाहिए। ये सबको पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन को आप लोग बहुत ध्यान से पढ़िएगा। फर्स्ट नंबर में है, किसी भी पदार्थ का दहन सावधानी से करना चाहिए। मतलब किसी भी चीज़ को हमें बहुत सावधानी से जलाना चाहिए। और जब हम किसी भी चीज़ को माचिस से जलाते हैं तो उस पदार्थ को जलाने के बाद माचिस की तीली को इधर उधर बिना बुझाए बिल्कुल भी नहीं फेंकना चाहिए, ठीक है। सेकेंड नंबर में है, बिजली का उपयोग सावधानी से करना चाहिए। बिजली का उपयोग हमेशा सावधानी से करना चाहिए। कभी भी पानी लगे हाथ से हमें किसी स्विच को या फिर किसी तार को नहीं छूना चाहिए। बिना किसी काम के हमें बिजली का तार तो बिल्कुल भी नहीं छूना चाहिए। फिर थर्ड नंबर में है, बिजली या तेल से लगी आग पर पानी नहीं डालना चाहिए। ये बात सबको पता होनी चाहिए, ठीक है। फिर चौथे नंबर में है, आग लगे व्यक्ति को कंबल में लपेट देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, कीजिए। पहला क्वेश्चन है, वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है उस पदार्थ का डैश कहलाता है। तो क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे हो जाएगा ज्वलन ताप। वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है उस पदार्थ का ज्वलन ताप कहलाता है। नेक्स्ट है, डैश कमरे के ताप पर आग पकड़ लेता है। तो इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। पिछले वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप लोग चेक करना मत भूलिएगा। वो वीडियो देखने के बाद आप लोग ये वीडियो देख लीजिएगा। तो इसमें हम लोग लिखेंगे सफ़ेद फास्फोरस।
सफ़ेद फास्फोरस। सफ़ेद फास्फोरस कमरे के तापमान यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर पर भी आग पकड़ लेता है। नेक्स्ट है, मोम एक हाइड्रोकार्बन है जो डैश और डैश से मिलकर बनी होती है। हाइड्रोकार्बन यानी कि हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बनी होती है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे हाइड्रोजन और यहाँ लिखेंगे कार्बन। तो मोम एक हाइड्रोकार्बन है जो हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बनी होती है। नेक्स्ट है, ईंधन के जलने पर डैश और डैश बनता है। तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे? कार्बन और जल वाष्प। कार्बन और जल वाष्प। ईंधन के जलने पर कार्बन और जल वाष्प बनता है। नेक्स्ट है, पेट्रोल का ज्वलन ताप केरोसिन के ज्वलन ताप से, ज्वलन ताप से डैश होता है, कम होता है। पेट्रोल का ज्वलन ताप केरोसिन के ज्वलन ताप से कम होता है। पेट्रोल का ज्वलन ताप बहुत ही कम होता है, उसमें बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है। सो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन भी कंप्लीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर टेन हम लोग देखते हैं। इसमें है, निम्न पर सही या गलत का निशान लगाइए। पहले सेंटेंस हम लोग पढ़ते हैं। कागज़ के कटोरा में पानी डालकर गर्म करने पर कागज़ जल जाता है, तो ऐसा नहीं होता है। आपने ये क्रियाकलाप देखा होगा, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, पढ़ा था हम लोगों ने। यहाँ पे देखिए क्रियाकलाप तीन, कागज़ के कटोरे में जब आप पानी डालकर उसको मोमबत्ती को ऊपर ले जाएंगे तो कागज़ का कटोरा नहीं जलता है, जो कि पानी गर्म हो जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा, इसमें हम कौन सा टिक लगाएंगे, इसमें हम टिक लगाएंगे क्रॉस का, यानी गलत का चिन्ह लगाएंगे, क्योंकि ये सेंटेंस गलत है। ये कह रहे हैं कि कागज़ के कटोरे में पानी डालकर गर्म करने पर कागज़ जल जाता है, तो ऐसा नहीं होता, कागज़ नहीं जलता है। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट है, दहन के लिए वायु का होना आवश्यक है, तो बिल्कुल सही है, दहन का, दहन के लिए वायु का होना आवश्यक है। बिना ऑक्सीजन यानी कि बिना हवा के किसी भी पदार्थ का दहन नहीं हो सकता है। लाल फास्फोरस कमरे के ताप पर आग पकड़ लेता है, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा है, सफ़ेद फास्फोरस कमरे के ताप पर आग पकड़ता है और यहाँ पे लिखा हुआ है लाल फास्फोरस, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है, चूने का पानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर चूने का पानी दुधिया हो जाता है, तो ये वाला सही है।
नेक्स्ट है, अम्ल और सोडियम बाइकार्बोनेट प्रतिक्रिया कर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाता है, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है, तेल द्वारा उत्पन्न आग को जल द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है, तो ये बिल्कुल गलत सेंटेंस है। तेल से अगर आग लग जाए तो उस पर कभी भी पानी नहीं डालना चाहिए। दहन और ज्वाला, चीज़ों का जलना, ये chapter 1 है और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।